बिग बॉस से पहले अंकिता लोखंडे को पास्ट लव लाइफ को लेकर ट्रॉल किया जाता था लेकिन बिग बॉस के बाद अब अंकिता अपनी पास्ट और प्रेजन्ट दोनों जिंदगियों को लेकर ट्रॉल होती है बीबी सीजन 17 से अगर किसी ने कुछ सब से ज्यादा खोया है तो वो अंकिता लोखंडे है अंकिता की छवी बिग बॉस के बाद बेहत खराब हुई वेल अंकिता इन सब नेगिटिविटी और ट्रॉलिंग से सहथ तक ठक चुकी है कि आक्ट्रिस ने अपने एक इंटर्व्यू में ये तक कह दिया है कि मेरा मन करता है मैं इंडस्ट्री से लंबा ब्रेक लेलू और इन ट्रॉलर्स से कहूं कि भईया मुझे बक्ष दो और कहीं और जाओ मुझमें हिम्मत नहीं बची लेकिन ट्रॉलर्स कहां मानने वाले है इनका तो काम ही ट्रॉलिंग करना है और अब एक बार फिर इन ट्रॉलर्स का शिकार बन गई है अंकिता लोखंडे असल में अंकिता लोखंडे और विकी जैन इन दिनों घूमने निकले है दोनों पती पतनी एक दूसरे के साथ कर रहे हैं क्वालिटी टाइम स्पेंड इसी बीच अंकिता और विकी ने अपना एक बेहत प्राइवेट वीडियो सोशल मीडिया पर शेर कर दिया एसा वीडियो जहां दोनों एक स्पेशल बार्थ टब डेट पर दिखाई दे रहे हैं असल में अंकिता ने अपने पती विकी के लिए ये सर्प्राइज प्लान किया था इस सर्प्राइज को सोशल मीडिया पर शेर करना अंकू और उनके बिक्कू को पढ़ गया भारी किसी ने लिखा अब टॉयलेट करते वक्त भी वीडियो बना दो तो किसी ने लिखा I used to like अंकिता पवित रिष्टा डेज, now she is just showing off किसी ने लिखा बेबी is loading तो किसी ने लिखा बिग बॉस में बिगडी इमेज को सुधारने का hard try lol किसी ने लिखा कोई फाइदा नहीं, हमें असलियत पता है तो किसी ने लिखा ये सब भी शेर करोगे क्या, वेलंकिता और विकी इस बार गलती ट्रॉलर्स की नहीं इस बार गलती आपकी है, अरे भई अपने किसी personal moment को तो personal रखो सोशल मीडिया पर इतना सब कुछ दिखा देना भी जरूरी नहीं पाइनल काट, निउस टिस्क